Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है find the sum of 25 plus 28 plus 31 plus till plus 100। सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला है, सिर्फ क्वेश्चन में इतना बोला है कि फाइंड द सम करना है। एक क्वेश्चन में सीरीज दे रखी है जो कि है 25 plus 28 plus 31 and so on till plus 100 तक ये पूरी सीरीज दे रखी है। इसमें सिर्फ आपको, अ, फर्स्ट टर्म जो कि हो गया आपका 25 और लास्ट टर्म जो कि हो गया 100, 25 से लेके 100 तक, मतलब फर्स्ट टर्म से लेके लास्ट टर्म तक, अ, कितने भी नंबर्स आ रहे हैं वो सारे नंबर्स का आपको सम फाइंड आउट करना है, ठीक है। कुछ भी नहीं बताया एपी है या जीपी है, तो हम बेसिकली मैं आपको बताता हूँ ये एपी की सीरीज़ है। कैसे होगी आप देख सकते हैं, डिफरेंस इसके अंदर सेम आ रहा है, 25 plus 3 28, 28 plus 3 31 and so on, ठीक है। तो मतलब कॉमन डिफरेंस सेम आ रही है, मतलब ऐड होते जा रहे हैं। एक नंबर है जो कि होगा डिफरेंस आपकी 3, वो नंबर ऐड होते जा रहा है एक पे एक पे एक पे, मतलब एक टर्म पे 3 ऐड हो रहा है, फिर नेक्स्ट टर्म पे भी 3 ऐड हो रहा है। तो बेसिकली आपकी एपी की सीरीज हो गई, राइट। अब मैं एक बार यहाँ पे सीरीज लिख लेता हूँ, क्या बोला है, 25 28 31 and so on then till plus 100, ये आपकी सीरीज दे रखी है। तो बेसिकली आप देख सकते हैं ये हमारी सीरीज़ है और ये कौन सी सीरीज़ है, एपी की सीरीज़ है। मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया है क्यों ये एपी की सीरीज़ है, क्योंकि कॉमन डिफरेंस सेम है। अब यहाँ पे हम डेटा लिख लेते हैं, A is equals to first term कितना हो जाएगा 25, then difference, difference is equal to कैसे फाइंड आउट करेंगे, T two minus T one. तो सेकंड टर्म क्या है 28 minus first term, T one बोले तो फर्स्ट टर्म, ये हो जाएगा 28 माइनस 25, कितना निकलेगा 3। तो आपकी डिफरेंस कितनी निकल चुकी है 3। अब हमें ए की वैल्यू पता है 25, डी की वैल्यू पता है 3, राइट। अब अपन को क्या करना है, क्वेश्चन में क्या बोला है, फाइंड द सम बोला है, लेकिन वो मेंशन नहीं किया है कि मतलब कितने टर्म्स है, अ, उसका सम फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो अपन को बेसिकली, अ, अ, सबसे पहले हम ये जो 100 दे रखा है ना, ये लास्ट टर्म है, लेकिन ये लास्ट टर्म कौन सा टर्म आता है, जैसे 25 फर्स्ट टर्म है, 28 सेकंड टर्म है, 31, अ, थर्ड टर्म है, वैसे ये कौन सा टर्म आता है वो अपन को पता नहीं है। अपन को पता है T N is equal to 100 है, लेकिन उसके अंदर एन की वैल्यू क्या है हमें वो पता नहीं है, वो कौन सा टर्म है, वो टी एन कौन सा है वो अपन को फाइंड आउट करना है, राइट। तो अपन पहले एंथ टर्म का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, फिर बाद में हम सम में जाएंगे। तो ये बेसिकली हो जाएगा T N is equals to A plus N minus one into D, और A N is equals to A plus N minus one into D, same formula है। तो, अ, ए एन की वैल्यू क्या है 100, 100 इज इक्वल्स टू ए की वैल्यू क्या है 25 प्लस एन की वैल्यू क्या है हमें नहीं पता, अपन को फाइंड आउट करनी है। मैंने आपको बोला ना ये 100 कौन सा टर्म है इस सीरीज़ का वो अपन को पता नहीं है। अगर अपन को वो पता चलेगा तो डायरेक्टली अपन सम में वो, अ, नंबर डाल के अपन फाइंड आउट कर सकते हैं। डिफरेंस की वैल्यू क्या है 3 है, 3, राइट। ये बेसिकली हो जाएगा 100 is equals to 25 plus 3 into N, three N, uh, minus three one ज़ा थ्री, ये हो जाएगा 100 इज इक्वल्स टू, यहाँ पे लाइक टर्म्स क्या 25 and minus 3, so plus 25 and minus 3 कितने होते हैं, बेसिकली हो जाएगा 20 two plus three n, therefore hundred minus twenty two, ये प्लस है, जब ये यहाँ पे ट्रांसपोज हो जाएगा तो माइनस में आ जाएगा, is equals to three n, right. Hundred minus twenty two कितना होगा, seventy eight is equals to three n, therefore n is equals to seventy eight divided by three, कितने बार जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री ट्वेंटी सिक्स ज़ा सेवेंटी एट। तो अपन को बेसिकली एन की क्या वैल्यू मिली है, ट्वेंटी सिक्स, मतलब ये जो टर्म है ना हंड्रेड, ये ट्वेंटी सिक्स टर्म है, ये basically T twenty six is equals to hundred आए, तो ट्वेंटी सिक्स टर्म की वैल्यू क्या है, हंड्रेड आ रही है, ठीक है। अब अपन को बेसिकली सम फाइंड आउट करना, राइट। क्वेश्चन बेसिकली ये बोला है ना फाइंड दिस सम, तो फिर, अ, S twenty six sum of, uh, twenty six, अपन बड़ा वाला फॉर्मूला यूज़ नहीं करेंगे जो कि हमें लास्ट, लास्ट टर्म पता है, हम डायरेक्टली एक छोटा सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे ताकि हमारे लिए ईजी हो जाएगा। मैं पहले लिख लेता हूँ, S N is equals to, formula है S N is equals to, um, ये basically S N is equals to N by two into A plus L, L बोले तो क्या होता है, लास्ट टर्म हो जाता है, ठीक है। तो S twenty six find out करना है ना अपन को, तो S twenty six is equals to N की वैल्यू क्या है, एन की वैल्यू अपन को मिली है twenty six, twenty six divide by two, A की वैल्यू क्या है ट्वेंटी फाइव और लास्ट टर्म क्या है हंड्रेड, राइट। इसको आगे फर्दर करेंगे, S twenty six is equals to twenty six divide by two into one twenty five, right. जब आप इसको फर्दर करेंगे तो आपको एस ट्वेंटी सिक्स मतलब S, uh, sum of twenty six numbers कितना मिलेगा, बेसिकली ये हो जाएगा आपका वन सिक्स टू फाइव, ठीक है। So this is your answer.